बालकों की सही परवरिश करने वाले धैर्यशाली माता-पिता, आप सभी का श्री अरविंदो सोसाइटी के प्रतिनिधि के रूप में मैं संतोष अभिनंदन करती हूँ और अभिवादन करती हूँ। और साथ ही अपने सभी व्यूअर्स का, सुझाव देने वालों का, आपस में विमर्श करने वालों का, शेयर करने वाले सभी का मैं हार्दिक आभार प्रकट करती हूँ। आज का विषय जैसे कि हमने कहा कि हमने समाप्त की अपनी संतानों में प्रतिद्वंदिता की भावना। आखिर आज हम इसी विषय को चल रहे हैं कि हमारे बच्चे आपस में रिवेलरी क्यों बन जाते हैं। सिबलिंग रिवेलरी का टॉपिक आज हम लेकर गए हैं कि संतान प्रतिद्वंदी आपस में क्यों होती है। तो आज आज हम केवल इसका कारण जानेंगे और कल हम इसके समाधान के विषय में बातें करेंगे, क्योंकि आप सभी बहुत होशियार हैं, समझदार हैं, ज्ञानी हैं, तो और सभी माता-पिता हैं, तो आप सब जानते हैं कि किस तरह से मैं अपने बच्चों को किस किन किन तरीके से मैंने अपने बच्चों को प्रतिद्वंदिता की भावना से, लड़ाई झगड़े की भावना से ए, दूर किया और उसके अंदर प्रेम, सहयोग, सौहार्द की भावना पूरित की। तो इसका कारण कल आप हमारे साथ इसी समय फिर रहिएगा, जिससे कि हम आपस में विचार विमर्श कर सकें, एक दूसरे के भावों का, सुझावों का आदान प्रदान कर सकें, जिससे कि समाज के हर अभिभावक को, अभिभावक को, संरक्षक को, माता-पिता को आपकी बातों के द्वारा ज्ञान मिल सके और दिशा निर्देश प्राप्त हो सके। अब एक पीछे की तरफ चलते हैं। भारत एक कृषि प्रधान देश है। आप सभी किसी न किसी गाँव से निकल कर आए होंगे, आपके सबके मूल में, और कुछ लोग गाँव में भी रहते होंगे। तो आपने देखा होगा कि वहाँ पर क्योंकि एक ही भूमि होती थी, उसमें ही पूरे परिवार के खानदान के खानदान पला करते थे, तो कुछ प्रथाएँ निश्चित कर दी जाती थी। जमींदारी, जमींदारों के साथ भी, किसानों के साथ भी एक मूल रूप से एक प्रथा बहुत थी कि बड़े की सुनी जाएगी। जो भी घर का बड़ा होगा वही मुखिया यानी मुख्य व्यक्ति होगा और जो वो कहेगा उसकी बात को सब मानेंगे। और उस कारण से कई बार क्या होता था कि आपने भी देखा होगा कि आपके पापा की तो सुनी नहीं जा रही, आपके ताऊ जी की सुनी जा रही है, आपके दादाजी की, बाबा की सुनी जा रही है, पर आपके पिताजी असहाय से बैठे हुए हैं, वो कुछ भी नहीं कह पा रहे, या फिर आपके चाचा बैठे हुए हैं आपके। तो इस तरह की जो बातें थी वो उस समय एक आंदोलित विचारों को आंदोलित कर देती थी या अपने को बहुत ही कचोटती सी थी। एक स्थिति थी, आपको भी थी कि ताऊ जी और ताऊ जी की भी ये स्थिति, बाबा जी की भी ये स्थिति कि अपने परिवार के लोगों में बैठ कर के तो बात ना करें, पर बाहरी लोगों को उनकी चौपाल सज रही है उनकी है और उनके घर के किस्से गाए जा रहे हैं, उनसे उन बातों को पूछा जा रहा है। ये सत्तर परसेंट लोगों की सोच रही हूँ, कुछ लोग तो बहुत समझदार भी होते थे, पर वो जो करते थे तो क्या बात थी कि छोटा, कई बार जो छोटा व्यक्ति होता था, बाहर अनुशासन के डर से, लोक लाज के डर से अप मुखरित नहीं हो पाता था, अपने मुँह से बोल नहीं पाता था और बहुत अंदर से कचोटता सा, एक कुंठित सा होता चला जाता था। अब आप एक बात बताइए, क्या ताऊ जी की और आपके पापा की दोनों की परवरिश अच्छी हुई थी? क्या उसमें गलती नहीं थी? उन प्रथाओं की कुछ ना कुछ गलतियाँ थी जिसके कारण आपके पापा या आपके चाचा थोड़े दिनों बाद कहने लगे, मैं क्यों सुनूं सबकी, हैं, मैं ही सुनने वाला रह गया, क्या मेरे अपने दिमाग नहीं है? और धीरे धीरे क्या करते हैं कि एक पारिवारिक अंतरकलह व्याप्त हो गई। ये केवल ये मत सोचिए कि आपके परिवार के लिए मैं कह रही हूँ, बल्कि मैं एक साधारण सी बात कह रही हूँ, एक सामान्य बात कह रही हूँ। तो एक पारिवारिक अंतरकलह हो गई, उस अंतरकलह को बाहर तो निकलने देना नहीं, तो अंदर अंदर एक आंदोलित सा सबका व्यक्तित्व होता चला गया, क्योंकि एक की चलेगी, एक जैसे हिटलर हो गया, एक तानाशाह हो गया और दूसरे को बोलने का मौका नहीं मिल रहा, तो एक आक्रोश व्याप्त हो जाता था। एक जब वो बात बाहर नहीं निकल पाती थी तो एक घुटन हो जाती थी, एक कुंठा हो जाती थी और धीरे-धीरे वही बात जो है एक दीवारों को खड़ा करने वाली बन गई। क्योंकि आप तमाशा तो दिखाना नहीं चाहते, कहते हैं ना तमाशा मेरी फितरत नहीं इसलिए मैं खामोश हूँ, तो तमाशा दिखाना नहीं चाहते, अंदर अंदर घुटन है। और जब तमाशा दिखाने किसी को कुछ पता नहीं चला, एकदम घर के बीचों बीच दीवारें हो गई। और यहाँ तक हुआ कि ताक झांक तो बड़े आराम से चलती रही एक दूसरे के घर, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, परंतु बोलचाल नहीं, आना जाना नहीं, और एक दूसरे से बाहर वालों से पूछ रहे उसके घर क्या हुआ था, उसके क्या हुआ था, इस तरह की बातें ज्यादा होती चली गई। और धीरे धीरे जब आप थोड़ा सा और उभरे, इस स्थिति से उभरने लगे, कुछ लोग शहर में चले गए, कुछ लोग थोड़ा विकसित बुद्धि वाले हुए, तो उन्होंने कहा हम ऐसा नहीं करेंगे। तो उन्होंने क्या करा, सुविधा भोगी वस्तुओं को, को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। हमारे घर में सोफा भी होना चाहिए, हमारे घर में ये रेडियो भी होना चाहिए, उस समय की बात मैं कर रही हूँ, रेडियो भी होना चाहिए, इस तरह का पलंग होना चाहिए, इस तरह की चीज़ जो चारपाई जैसी चीज़ें होती हैं वो उनको ख़त्म। वो उसमें इतने तल्लीन हो गए कि घर में जब बच्चे लड़ाई झगड़ा करते थे तो उनके मन में क्या पनप रहा है उसे उन्होंने कहीं नहीं देखा। और माँ ने देखा कि बच्चा लड़ रहा है तो नहीं देखा तो दोनों के एक एक चांटे जड़ दिए। पिता बाहर से आया, पिता के सामने जब ये स्थिति हुई तो उन्होंने उससे भी बढ़कर लात, घूसे, पिटाई, चीखना, चिल्लाना, इनसे उनका स्वागत किया। अब उन्होंने बिल्कुल नहीं सोचा कि बच्चे के मन में आखिर पनप क्या रहा है, उसकी क्या उसके अंदर संवेगात्मक परिवर्तन आ रहे हैं, क्या वो कहना चाहता है। और इसी तरह से आप बच्चों के मन में आप एकदम आ गया, परखा गया मुझे, समझा नहीं गया। और आज आप भी इस तरह से सोचते हैं कि हमारे माँ-बाप काश हमें समझते, परखते ही रहे। अरे हम चिल्ला रहे हैं, ये तो सोच कहा कि ये पर चिल्ला रहा है तो चिल्लाना नहीं चाहिए, पर ये नहीं सोचा क्यों चिल्ला रहा है, क्यों है? तो समझने की स्थिति उन्होंने लाने ही नहीं दी। तो उससे क्या हुआ कि हम भी एक विकृत मानसिकता के शिकार होते चले गए। परंतु और इसी तरह से क्या हुआ कि अब आप खुद माँ-बाप बन गए हैं, आपके भी 2 या 3 बच्चे हो गए हैं और उनमें भी आप देखते हैं कि उनके अंदर लड़ाइयाँ चल रही हैं और उनके लड़ाइयों में क्या हो रहा है, मल्ल युद्ध हो रहा है, आक्षेप लगाए जा रहे हैं, चीख पुकार हो रही है। जब आप उसको सुनते हैं तो माँ भी सोचती है कि भगवान करे ये तो स्कूल चले जाएं तो ही ज़्यादा अच्छा। और पिता के सामने होते हैं तो पिता को गुस्सा आता है, पिता कहता है इससे क्यों हो गए तीन तीन, दो दो तीन तीन बच्चे, एक ही होता तो ज़्यादा अच्छा था। अब जब ये सोचते हैं तो जरा आप उस अकेले बच्चे की ध्यान से सोचिए कि, और इसी बारे में आप अपने रिश्तेदारों से भी, पड़ोसियों से बात करते हैं, मेरे बच्चे ऐसे लड़ते हैं, मुझे तो तंग कर रखा है, मुझे परेशान कर रखा है। पड़ोसी भी आपके हाँ में हाँ मिलाते हैं कि हमारे भी ऐसे ही हैं और रिश्तेदार भी ऐसे ही करते हैं। परंतु क्या आपने वास्तविक स्थिति देखी? जरा आप उल्टा करके देखिए एक बार कि आपका अकेला बच्चा है, उसकी मनःस्थिति क्या होगी? क्या आपने कभी उस अकेले बच्चे की मनःस्थिति के विषय में विश्लेषण किया, सोचा कि अगर आपका बच्चा, जिनके बच्चों जिनके माता पिता पिता के, जिन बच्चों के सिबलिंग नहीं होते, सहोदर सहोदरा नहीं होते, सगे भाई बहन नहीं होते, उनकी मनःस्थिति कैसी होती है? एक तो उनके अंदर वो बहुत उदासीन हो जाते हैं क्योंकि आप उनके लिए आवश्यकता से अधिक वस्तुएं ला ला कर देते रहते हैं। वो थोड़ा सा देखते हैं, उसके बाद हटा देते हैं। वो नहीं जानते छीन कर जब कोई वस्तु मिलती है अपने सगे भाई बहन से तो उसका क्या एक मज़ा होता है, क्या आनंद होता है, और क्या चीज़ एक दूसरे को दिखाने में, देख कि मैंने किया, देखिए मैंने बनाया। तो जब उसका भाई दूसरी तरफ देखता है तो उसके अंदर एक उसकी लालसा होती है, उसकी लालसा जब उसके वो प्यार करता है, देख दिखा भैया ये कैसा है, बहन भी कहती है भैया देखो मैंने ये फ्रॉक पहनी, जो तो जब वो भाई देख करके कहता है, देखता है तो वो उस चीज से, उस आनंद से वंचित हो चुका होता है, तो उदासीन हो गया होता है। और साथ-साथ जब कभी वो कहीं बाहर खड़ा होता है, तो बाहर खड़ा होकर के जब सब भाई-बहनों को आपस में लड़ते झगड़ते बातें करते देखता है, तो वो एक अपने को स्वयं को एक उपेक्षित सा महसूस करता है। और कभी-कभी तो जो है, या फिर देखो कि आपने अपने बच्चे को या तो पैम्पर्ड बना दिया, बहुत ही बहुत ही लाडला सा बना दिया, उसे दीन दुनिया की कुछ पता नहीं, क्योंकि वो तो कष्टों में रहा नहीं, उसने जाना ही नहीं कि आवश्यकता क्या होती है। और या फिर उस, आपने उसको अपना आज्ञापालक बच्चा बना दिया कि आप जो ऑर्डर दे रहे हैं वो एक ऑर्डरली की तरह से काम कर रहा है, जा पानी ला, जा ये कर वो कर, और आपको उसके साथ बैठ कर के कितना समय देना पड़ रहा है, पर आप उसकी मानसिकता के स्तर तक पहुँच पाए। बच्चे की जो मानसिकता है और आपकी मानसिकता है उसमें तो बहुत विभिन्नता है। उसके अंदर तो आपको उस स्तर तक आने में, आपको जब आप उस बच्चा बनेंगे तो आप विकृति के शिकार हो जाएँगे, और जब आपका बच्चा उस इस स्तर तक आने की कोशिश करेगा तो वो विकृति का शिकार हो जाएगा। तो अकेले बच्चे के लिए कितनी सारी समस्याएँ हैं। तो आप जानते नहीं कि आप कहते हैं लड़ रहा है बच्चा, अरे लड़ने से भी व्यक्तित्व का विकास होता है, क्योंकि उसके अंदर एक संवेगात्मक परिवर्तन आते हैं। उस संवेगात्मक, सबके अंदर एक संवेग, ये सारे मूल संवेग होते हैं। क्रोध भी एक संवेग है। जब क्रोध से हमारी बातें निकलती हैं, लड़ाई झगड़ा होता है, तो भी हम बहुत हल्का हल्का महसूस करते हैं। तो ये, और आप अच्छी तरह से जानते हैं कि एक बच्चे के अंदर एक व्यक्ति का पूरा व्यक्तित्व समाया हुआ होता है। वो सारी बाद में हम लोग उस व्यक्तित्व उस बालक के जो संवेगात्मक स्थितियाँ हैं, उसके व्यक्तित्व को धीरे-धीरे सुधारना शुरू करते हैं और वो जाकर के उसमें आता है। तो हमने उस बच्चे के अंदर कितना बड़ा अकेले बच्चे को, अकेली संतान को करके उसके विकास में किस, किस प्रकार से हम बाधक बन गए। अब आप सोचते हैं कि अरे परेशान करते हैं, अरे परेशान ये तो गलती है, आप उसकी दशा को तो देख रहे हैं पर आप दिशा की तरफ तो ध्यान नहीं दे रहे। आप क्या असली पेरेंटिंग कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं कर रहे, क्यों ये असली पेरेंटिंग नहीं है जो आजकल के लोगों में बहुत होती जा रही है। मैं भी कई लोगों से सुनती हूँ, अरे मैडम कैसे करें, दूसरा बच्चा कैसे करें, इतने खर्चे हैं, इतने सब कुछ है, और अब इसको ही हम ढंग से नहीं पाल रहे। पर आपने देखा नहीं, जब दो सन दो से अधिक या दो संतान होती हैं तो उनका विकास कितना समुचित हो पाता है। तो आखिरकार हमने ये सब क्या करा, एक बार क्या कहते हैं, अब भाइयों भाइयों के साथ जो परवरिश होती है वो आपने जो, आप अगर अपने बचपन पर नज़र डालें, अगर आप अपने बचपन को देखते हैं तो आप सोचेंगे किस तरह हम भाई भाई खेलते थे, किस तरह हम भाई-बहन सोते थे, किस तरह से जागते थे, किस तरह से छीन-झपट कर खाते थे, तो उनका विकास किस तरह से हुआ था। हाँ, ये बात और है कि आपका पालन तो हुआ, पर आपकी परवरिश नहीं हुई, क्योंकि परवरिश में एक सही दिशा चाहिए और पालन तो स्वाभाविक रूप से हो गया। मम्मी-पापा ने खाना मम्मी ने खाना बना कर रख दिया, पापा ने कमा कर ला कर दे दिया, ज़्यादा सुख सुविधा चाहिए नहीं थी। आपस में छीना-झपटी की या की कोई मिठाई खा रहा है, मिठाई की भी लालसा होती थी, तो उसकी छीन कर खा ली, कुछ चोरी करके खा ली। इस तरह की अनेक बातें होती थी जिससे जिससे बच्चा अपने आप पलता जाता था। वो यही यानी कि आपका हमारा जो पालन हुआ, हमारा पालन हुआ, परंतु आज के बच्चे की, क्योंकि हम माता-पिता हैं, एक आदर्श माता-पिता बनना चाहते हैं, अपनी संतान के भविष्य को सुरक्षित रखना चाहते हैं, उसको एक अच्छा नागरिक बनाना चाहते हैं, तो हमें बच्चे की परवरिश करनी होगी, हमें उसको दिशा, एक अच्छी दिशा की तरफ देख दिखाना होगा, उसको ले जाना होगा। तो हम उसकी दशा पर ध्यान नहीं दें, हमें उसकी दिशा पर ध्यान देना चाहिए। अब मुझे एक बार की एक ना, क्योंकि किस्से कहानी पढ़ने का मुझे बहुत शौक है, तो पत्रिकाएँ पढ़ने का बहुत शौक है। मुझे 25 एक साल पहले की एक पत्रिका की एक घटना अभी याद आ रही है। क्या था कि एक स्त्री ने अपने ही अपने ही एक आत्मानुभव उसमें लिखे थे। उसने कहा कि जब मेरा अ, मेरा बेटा पैदा हुआ तो मेरी बेटी 5 साल की थी। वो कभी बच्चे को छेड़ती थी, कभी तंग करती थी और मैं भी उसके ऊपर ध्यान नहीं दे रही थी। तो मैंने अपने पति से कहा, क्यों ना मुन्नी को हम हॉस्टल में डाल देते हैं। ये बात मुन्नी ने भी समझ ली। जब मुन्नी ने समझी तो दूसरे दिन उसने अपने छोटे-छोटे नन्हे-नन्हे हाथों से लिखा था कि मम्मा मुझे हॉस्टल में मत डालो, मम्मा मुझे हॉस्टल में, जबकि उसकी एक टूटी-फूटी भाषा थी, पर उन्हें पूरी समझ में कि मुझे वो लिखती हैं कि मुझे पूरी तरह समझ में आ रही थी। जब मैंने उस पेपर को पढ़ा तो मुझे बहुत एहसास हुआ कि अरे मैं ये क्या गलती करने जा रही थी। फिर मेरी बेटी ने मुझे अपनी भाषा में अपने अपनी फीलिंग से, अनुभव के आधार पर कहा, मम्मा मुझे हॉस्टल में नहीं जाना, मैं भाई का बहुत अच्छी तरह ध्यान रखूँगी, मैं आप लोगों के बिना कैसे रहूँगी, आप अपने ए, मेरे भाई को, को मेरे साथ ही रहने दो, मैं उसका बहुत अच्छी तरह ध्यान रखूँगी। आज भी जब मुझे वो बात याद आती है तो एहसास हो जाता है कि वास्तव में उसने भी ये लिखा कि मुझे उस दिन ये एहसास हुआ कि वास्तव में एक बच्चे के लिए अपने सिबलिंग की, अपने परिवार की कितनी बड़ी आवश्यकता होती है। एक समुचित, संतुलित, स्वस्थ व्यक्तित्व का निर्माण एक परिवार के अंदर अपने अपने सगे भाई बहनों के साथ ही मिलकर के हो सकता है, क्योंकि हम बहुत कुछ सीखते हैं। अब जो है उस कई बार क्या होता है कि जब बच्चा पैदा होने वाला होता है, एक बच्चा बड़ा है, दूसरा पैदा होने वाला होता है, तो हमारी ही कुछ गलतियाँ होती हैं। क्या करते हैं, हम उसके आने के जो आगंतुक आ रहा है, भाई या उसका बहन आ रहा है, उसी के सामान को इधर-उधर रखने लगते हैं, उसकी जगह को छीन लेते हैं कि यहाँ पर अब वो सोएगा। जो बच्ची पहले अपनी माँ के साथ सोती थी उसका स्थान बदल दिया जाता है और उसकी जगह जो नए आने वाले बच्चे के लिए जगह बना दी जाती है। सब लोग हर्षातिरेक से पागल होते हैं कि अभी वो नया आएगा, कैसा होगा, क्या होगा। और वो जो है बच्ची बच्ची या बच्चा जो उससे बड़ा होता है, वो अजीब सा एक उपेक्षित सा महसूस करने लगता है। वो कभी-कभी सोचता है कि मेरे साथ ऐसे क्या मेरा प्यार क्यों छिन रहा है? अब ये फीलिंग तो वो बता नहीं पाता कि मेरा प्यार छिन रहा है, तो वो उसके लिए इस तरह की एक्टिविटीज़ करता है जिससे कि सबका ध्यान आकर्षण हो। और वो कभी-कभी चीज़ों को फोड़ेगा भी, तोड़ेगा, फोड़ेगा, चीज़ें उठाकर और दूसरे उनके साथ अपने माता-पिता के साथ चिल्ला-चिल्ला कर व्यवहार करेगा, हर बात को गुस्से से बोलेगा। तो उस तरह से जो उसके अंदर जो एक विकृति पैदा होती जा रही है, उसका कारण क्या है? हम सब, क्योंकि हमारा व्यवहार उसके प्रति इस तरह का हो गया। ये शुरुआत से ही जब हम ऐसी बातें करते हैं, क्योंकि एक जैसे पूर्ण हर बालक के अंदर एक, हर बच्चे के अंदर एक पूर्ण व्यक्ति विद्यमान होता है। तो हमने क्या है उसकी संवेगात्मक स्थितियों को हर्ट किया, तो हमें उससे एक विकृति पैदा होती चली गई। धीरे-धीरे जब हमारा बच्चा थोड़ा सा बड़ा हुआ, नया बच्चा आ गया, तो आकर्षण का बच्चा नया बच्चा आकर्षण का केंद्र हो गया। दूसरे की सामान्यतः उपेक्षा होने लगी, इतना ध्यान नहीं, उसको समय पर दूध देना है, उसको ये खाना है, देखो ये कैसे मुस्कुरा रहा है, कैसे घुटनों से चल रहा है, कैसे ये खड़ा हो रहा है। अब उस बच्चे को तो इतना पता नहीं कि मेरे साथ भी इसी तरह का हुआ था, बल्कि वो उससे कई बार खींच उठने लगती है उसको। और उससे कहा जाता है बच्चे का ध्यान रखना, बच्चे को छेड़ना नहीं, भैया सो रहा है या बहन सो रही है, उसे मत करो। अब छोटा बड़ा बच्चा उसके पास जाकर बैठ गया, अब वो कह रहा है ये मम्मा की टमी में तो कुछ और था, अब ये देखो कैसा है, जरा देखो इसका कान कैसा है, उसकी नाक कैसी हो। अब वो जैसे खिलौनों को कस के पकड़ता था, उसी उसको पकड़ तो आती नहीं, क्योंकि वो तो जानता नहीं कि इसके अंदर संवेदना है, इसके अंदर फीलिंग्स है, एक ये तो मानव का बच्चा है, परंतु वो उसको खिलौनों की तरह से उसको पकड़ता है जब, तो वो छोटा बच्चा रोता है। जब वो रोने लगता है तो सारे लोग चीखने लगते हैं और उसे कहते हैं खबरदार जो इसको छिया, एक आध छुआ, एक आध क्या कहते हैं चाटा भी मार दिया किसी ने, तो वो बच्चा आहत हो जाता है। वो नहीं जान पाता कि आखिर मेरे साथ ऐसा क्या हुआ।
अब उसके साथ-साथ ही क्या होता है, उसका मन जब आहत होता है तो उसके अंदर उस छोटे से बच्चे के प्रति जो उसका सगा भाई-बहन है, उसके प्रति एक आक्रोश जन्म ले लेता है। और कई बार तो क्या होता है कि अब और बड़े होते हैं तो घर में क्या है, दो बहनें हैं, उसमें एक बहुत सुंदर है, एक नहीं सुंदर है। तो हम क्या करते हैं, रिश्तेदार भी, पड़ोसी भी आकर कहते हैं आपकी फला बच्ची बहुत सुंदर है, आपकी फला, अरे आप केवल उसकी सुंदरता को देख रहे हैं और आप भी उसके हाँ में हाँ मिला रहे हैं, अजी इसकी शादी के हुए तो मुझे कोई परेशानी नहीं होगी। तो उससे क्या हुआ, दोनों बहनों की ना तो आपने उसकी प्रतिभा का, उसकी योग्यता का, उसकी कार्य कुशलता का दूसरे बच्चे के आकलन किया, सिर्फ आपने उसकी सुंदरता का आकलन कर दिया। और जब बड़े होकर के उन दोनों बहनों की शादी होती है तो क्या होती है, वो दोनों बहनें आपस में मिलना भी नहीं चाहती, और जब मिलना क्या बात करना भी नहीं चाहती, और जब वो बात नहीं करना चाहती तो क्या हो गई कि अगर वो कभी बात भी करती हैं तो आपस में मिलेंगी तो सिर्फ अपने वैभव प्रदर्शन की बातें करती हैं, क्योंकि आपने उसके अंदर ऐसा बीजारोपण कर दिया, उसकी प्रतिद्वंदिता की भावना बीजारोपित कर दी कि उन बच्चे के अनायास ही धीरे-धीरे एक कटुता ने जन्म ले लिया और उनका व्यक्तित्व लड़खड़ाकर बिखर गया। कभी सुंदरता के, स्वस्थता के, कभी-कभी हम प्रतिभा की, अरे ये बच्ची देखो पढ़ने में बहुत अच्छी है, ये हमारी दूसरी वाली तो पढ़ती नहीं या दूसरा वाला तो पढ़ता नहीं, ये तो सारे दिन खेलता रहता है। हमने कभी उसके पर-, प्रतिभाओं के बारे में जाना नहीं, बल्कि हमने दूसरे से जो तुलना की तो उससे क्या है, उसका व्यक्तित्व बिखरता चला गया। किया किसने? और इन्हीं सारी बातों ने जन्म क्या दे दिया, वैमनस्य को, ईर्ष्या को, अलगाव को। और बच्चा अपने घर में ना टिक करके अपने दोस्तों को, अपने छोटे-छोटे, अ, अपने साथ के लोगों को ही, जो उसके साथ के परिवार के लोग नहीं हैं, उनके साथ अटैच होते चले जाते हैं और वो अपने अपूर्ण और अविकसित ज्ञान के माध्यम से उसके व्यक्तित्व को विकसित करते जा रहे हैं। तो क्योंकि वो परिवार में एडजस्ट ही नहीं हो पाता, क्योंकि वो अपने घर में अपने ही सिबलिंग के साथ, अपने ही सहोदर सहोदरा, अपने सगे भाई बहनों के साथ प्रतिद्वंदिता में ठहरता ही नहीं। तो हमने क्या कर दिया, उसके अंदर एक आक्रोश को पैदा कर दिया और उसके अंदर अपने सिबलिंग के प्रति हानि पहुंचाने की भावना को भर दिया। उसकी हानि पहुंचाने की उसके अंदर इतनी इच्छा हो गई, उसकी कार्य प्रणाली को, उसके कार्य प्रणाली, हर किसी की कार्य प्रणाली एक नहीं होती, सब में मतभेद होते हैं। जो उसके कार्य प्रणाली का तरीका है, दूसरे से तुलना कर करके हमने उसके अंदर उस मतभेद के, उसके तरीके के से उसके अंदर मन का भेद भर दिया, उसके अंदर मन भेद, उसके मतभेद को हमने मन भेद का रूप दे दिया। अब उसके अंदर भिन्नता है, हर व्यक्ति के अंदर एक व्यक्तिगत भिन्नता होती है, व्यक्ति शारीरिक भिन्नता होती है, उसके आधार पर हम उसकी तुलना करे जा रहे हैं। कोई बच्चा गाना बहुत अच्छा गाता है तो कोई बच्चा कविता बहुत अच्छी लिखता है, कोई बच्चा कहानी बहुत अच्छा सुनाता है, तो कोई बच्चा खेलता बहुत अच्छा है। हमने उस पर ध्यान नहीं दिया, बल्कि जो चीज़ हमें अच्छी लग रही है, जो हमें सुपर्ब दिखाई दे रही है, हमने उससे तुलना कर डाली और उसके साथ-साथ हमने एक बच्चे के व्यक्तित्व को बिखेर कर रख दिया, उसका व्यक्तित्व लड़खड़ा कर गिर गया। और जब वही बच्चा जब युवा बनता है तो आपस में वो बात नहीं करता, उसके अंदर वो बहुत धनी होता चला जा रहा है, तो माता-पिता मतलब उसका धना धनोपार्जन उसका बहुत अच्छा है, उसकी आय बहुत अच्छी है। माता-पिता उस बच्चे को, युवा बच्चे को ज़्यादा प्यार करने लगते हैं अपेक्षाकृत जो कम कमा रहा है। उसकी परिस्थिति को ध्यान में नहीं रखते, उसको अधिक है तो क्या हुआ, उसके अंदर फिर से आपने प्रतिद्वंदिता की भावना भर दी। इसी तरह से रोजगार, किसी का बहुत प्रतिष्ठित रोजगार होता है तो माता-पिता क्या है, उसके प्रति ध्यान आकर्षित ध्यानाकर्षण का केंद्र माता-पिता के लिए वो हो जाता है, तो दूसरा जो है वो उसका प्रतिद्वंदी हो जाता है और उसके अंदर उसको हानि पहुंचाने के लिए उसका बुरा सोचने की एक इच्छा उत्पन्न होती चली जाती है। जब वो इच्छा उत्पन्न हो जाती है तो वो क्या कहते हैं, ए, आदर, वे उसके प्रति कोई आदर सम्मान नहीं रखता, अगर छोटा है बड़ा का, और अगर वो छोटा अगर कुछ कह देता है तो उसके आत्मसम्मान को ठेस लगती है, उसने वो छोटा था, उसने मुझे ऐसा कैसे कह दिया। तो इस तरह से किसने की ये सारा कुछ, कौन उत्तरदायी रहा? हम खुद, हम माता-पिता स्वयं उत्तरदायी हैं बच्चे के अंदर प्रतिद्वंदिता की भावना के जगाने के लिए, जिससे कि उसके अंदर आक्रोश उत्पन्न हुआ, उसके अंदर दूसरे को नीचा दिखाने की भावना उत्पन्न हुई या उसको हानि पहुंचाने की भावना उत्पन्न हुई। और हम इस तरह से करके अपने बच्चों को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा कर देते हैं। किसका व्यवहार किसका था? हमारा अपना। अगर हम अंतर्मन से झांके तो हमें एहसास होगा बड़े होकर के, हाँ हम वहाँ पर गलत होते। बड़े जब हो जाते हैं बच्चे तो हमें एहसास दिलाते हैं, आपने उस समय ऐसा किया था, आपने उस समय ऐसा किया था। तब हम एक अपराध बोध से ए, ग्रस्त हो जाते हैं। अरे अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। तो हमें ध्यान रखना चाहिए, हम माता-पिता हैं, हमारा बच्चा छोटा है, वो अब पुष्पित पल्लवित होने की अवस्था में है, तो हम उसके अंदर किस प्रकार से किस प्रकार से उसकी प्रतिद्वंदिता को सही मोड़ दें, सही दिशा दें। देखिए हम बड़े आराम से आलोचना करते हैं। लिंकन का एक शब्द मुझे याद आता है, लिंकन की, अब्राहम लिंकन जी जो सोलहवें राष्ट्रपति थे, उनकी एक बात याद आती है।
ये अमेरिका के सोलहवें राष्ट्रपति लिंकन की, कि आलोचना करने के उस व्यक्ति को ही आलोचना करने का अधिकार है जो स, जो हमेशा सहायता की भावना रखता हो। अब आप माता-पिता तभी उस बच्चे की आलोचना कर सकते हैं, उसको नीचा दिखा सकते, उसको कह सकते हैं यदि आप उसके सहायक बनकर होते हैं। आप वैसे के नहीं आलोचना करेंगे, आप ना किसी की तुलना करेंगे, आपको उसका सहायक बनना है, आप किस तरह से करेंगे। तो जिस तरह से हमारे बच्चा एक स्वस्थ व्यक्तित्व वाला हो, संतुलित व्यक्तित्व वाला हो, आकर्षक व्यक्तित्व वाला हो, तो उसके लिए हमें स्वयं को समझना होगा, समझना होगा कि उनके अंदर हम गलत ढंग से प्रतिद्वंदिता की भावना ना करें। अब किस प्रकार से हम अपने पूर्वाग्रहों से मुक्त हो सकते हैं? अच्छी पेरेंटिंग हम किस प्रकार से दें? अच्छे भाई-भाई के अंदर, भाई-बहन के प्रति, बहन-बहन के प्रति आपस में सामंजस्य स्थापित हो, एक सिबलिंग बॉन्डिंग बन सके, जिसे सिबलिंग रिवेलरी ना हो सके, वो हम किस प्रकार करें, ये हम आपसे जानना चाहते हैं। कल हम इसके विषय में भी बात करेंगे। और क्योंकि सिबलिंग होने से बहुत फायदे होते हैं, सगे भाई बहन होने से बहुत सारे फायदे होते हैं, ये अगर आप ध्यान से सोचें तो आपको पता चलेगा इसका सकारात्मक पहलू क्या है। क्योंकि आपने कहा, अगर आप पहले कह रही थी कि कह रहे थे, कह रही थी कि संतान तो एक ही अच्छी है, पर अब जरा ध्यान से देखो कि एक तो जो क्वालिटी टाइम आपको हमेशा देना था बच्चे को, उसमें आप कमी भी कर सकते हैं, क्योंकि आपका जो दूसरा बच्चा है वो अपने भाई या बहन को पूरा क्वांटिटी टाइम दे रहा है। और दूसरे साथ साथ ही है कि आप प्रसन्नचित्त रहेंगे, दोनों बच्चे आपस में खेल रहे हैं, आपको उनके स्तर तक उतरने की ज़रूरत नहीं पड़ रही बार बार, आपको कोई टेंशन नहीं हो रही, उसके विषय में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि वो अपने आप ही आपस में बात करके स्वयं को संतुलित बना लेते हैं। दूसरा क्या है कि बच्चा जो है अपनी सीक्रेट शेयरिंग, अपने सीक्रेट को शेयर किससे करता है? अपने सगे भाई बहन से, है ना। जब तक उसे चारों तरफ के बाहर की बात होती है, आज किससे लड़ाई हुई, आज मैंने गंदा लिखा तो मैडम ने क्या कहा, आज मेरी क्या कहते हैं मेरा खाना किसने खा लिया, क्योंकि माँ बाप काम में लगे हुए हैं, व्यस्त हैं, तो वो अपनी बातें उससे शेयरिंग करता है। और सगा भाई या बहन उसको हिम्मत भी देता है, तो उससे डेयरिंग भी उसके अंदर हो गई। और सगा भाई बहन दूसरे को, एक दूसरे को अ, की ख्याल भी रखते हैं, हैं कोई भी अगर वो भूखा है तो कुछ ना कुछ अरेंज करेंगे, कुछ ना कुछ करेंगे, चाहे वो नन्हे मस्तिष्क से, नन्हे बाल मन से ही करें, पर कोशिश जरूर करते हैं। तो जब हम उनको छोड़ते हैं तो उनके अंदर केयरिंग, शेयरिंग, डेयरिंग तीनों आदतें आ जाती हैं। और साथ-साथ एक से उनका।
उनके अंदर बुरे लोगों से, बुरी आदतों से बचाने की भी उनके अंदर आ जा आदत आ जाती है। तो किस तरह से हम उनके अंदर सिबलिंग बॉ बॉन्डिंग प्राप्त बॉन्डिंग भरें, न कि रिवेलरी बने, सिबलिंग रिवेलरी ए, की भावना बढ़े, उनके अंदर प्रतिद्वंदिता की भावना न करके एक सकारात्मक प्रतिद्वंदिता की भावना भरें, तो कि इससे हमें कितना लाभ होता है। कई बार तो ऐसा भी एक फ़ायदा और होता है, स्कूल में अगर सारे भाई-बहन दोनों साथ पढ़ते होते हैं, तो उनकी जो फ़ीस है, वो भी कम हो जाती है। तो आप देखिए ना कितने सारे सारे फ़ायदे हैं सिबलिंग के होने के, आपके सगे भाई-बहनों के अ, के होने के। तो आप तो खुद इतने लाभान्वित हैं, तो आप सोचिए कि आप सिबलिंग के माध्यम से अपने बच्चों के सहोदर सहोदरा के के साथ होने से आपको लगेगा प्रतिपल आप एक-एक क्षण आप अपनी संतान के साथ हैं। तो इसीलिए कि आप को चाहिए कि आप कैसे उनमें ऐसा विश्वास जगाएँ कि उन्हें लगे कि वे एक ही जनजाति के जनजाति के हैं और कठिनाइयों की स्थितियों को देखकर एक दूसरे की वो आपस में देखभाल करेंगे। आपका नेतृत्व तो कैसे प्रभावी हो, आपको इस बात का ध्यान रखना है, क्योंकि तालीम के साथ-साथ तहज़ीब भी सिखानी पड़ती है। किताब पढ़ने से, खाली किताब पढ़ने से इंसानियत नहीं आती। तो एक अच्छा इंसान बनाने के लिए हमको उसके अंदर गलत प्रतिद्वंदिता की भावना जगा करके हमें एक एक दुश्मन से एक इंस, इंसानियत की स्थिति उसके अंदर एक गलत बातें ना सिखाकर, आचार व्यवहार भली प्रकार सिखा करके एक अच्छा इंसान हमें उन्हें बनाना है। और साथ ही मुझे एक बार की एक बात याद आ रही है अभी कि मेरी मेरी 2 ग्रैंड डॉटर हैं, वैसे तो 3 हैं, एक बाहर रहती है और 2 ग्रैंड डॉटर हमारे साथ ही रहती हैं। एक बार मैंने बड़ी वाली से कहा छोटी वाली के लिए कि मीठी को तो मैं आज अपने साथ ही रखूँगी, हैं, आज मैं बाहर ले जाती हूँ, सारा दिन मैं इसको साथ रखूँगी। वो तो बहुत आराम से तैयार हो गई, हाँ दादी मैं आज आपके साथ रहूँगी। तो पर बड़ी ने एकदम रोका, कहा दादी मैं मम्मी पापा के स के बिना भी रह सकती हूँ पर मीठी के साथ नहीं रह सकती, ये तो मेरी पक्की दोस्त है, इसके बिना तो मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो क्यों? उनके अंदर एक अच्छी बॉन्डिंग है, इतनी अच्छी तरह से कि वो वो एक सही प्रतिद्वंदिता में जी रही हैं। तो इसलिए मैं चाहती हूँ कि परिवार को पूर्ण विकसित बनाने के लिए हमें चाहिए कि हम प्रतिद्वंदिता की भावना को सकारात्मक रूप ले जाएँ, क्योंकि पत्थर तभी तक सलामत है जब तक वो पहाड़ से जुड़ा है।
पत्ता तभी तक सलामत है जब वो पेड़ की, पेड़ से जुड़ा है और व्यक्ति तभी तक सलामत है, इंसान तभी तक सलामत है जब तक वो परिवार से जुड़ा है। और क्योंकि परिवार से अलग होकर के आज़ादी तो मिल जाती है पर संस्कार चले जाते हैं, इसीलिए आपका बच्चा आपसे जुड़ा रहे, उसके अंदर आपके प्रति आक्रोश ना आए, आप आक्रोश ना आए, आ, अपने सगे भाई बहन को हानि ना पहुंचाए, इसलिए मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आप उसकी, आप अपनी संतान की किस प्रकार से परवरिश करते हैं, किस प्रकार से जब उनकी फाइटिंग होती है उसको टैकल करते हैं, या किस प्रकार से एक दूसरे भाई बहनों के अंदर एक प्रेम का भाव जागृत करते हैं। ये सारी बात के साथ आप कल कल हमारे भाग दो में इसी समय साथ रहिएगा और साथ-साथ हम आपस में बात करेंगे, विचार विमर्श करेंगे, जिससे कि एक भले प्रकार से सबका, सभी माता-पिता का, सभी अभिभावकों का, संरक्षकों का, का दिशा को दिशा दिशा मिल सके, जिससे कि वो अच्छी तरह से उसको बच्चे का प, की परवरिश कर सके और एक सही दिशा में परवरिश हो। इसके माध्यम से मैं आपको से चाहती हूँ भी आपसे धन्यवाद चाहती हूँ, आपने मुझे सुना। धीरे-धीरे हम समय की भी ध्यान रखेंगे और कम समय में ही अपनी बात कोशिश करनी कहने की कोशिश करेंगे। बहुत-बहुत धन्यवाद मेरा आपसे सुनने, मेरा मेरे द्वारा आपको सुनने के लिए। कोई कोई अगर इस विषय में कोई अगर आप बात करना चाहें तो आप अवश्य मेरे साथ बात करें। धन्यवाद। कल हम इसी समय उपस्थित होंगे और आपसे हम बात करेंगे। इसके समाधान के विषय में हमारी चर्चा रहेगी। धन्यवाद।